हेलो फ्रेंड्स एंड welcome दोस्तों, vishesh gyan के वीडियो सेशन में आपका स्वागत है। दोस्तों मैं फिर उपस्थित हूं एक नए वीडियो में और इस वीडियो का जो टॉपिक है numerology से रिलेटेड है। और इस numerology के वीडियो सीरीज में मैं डिस्कस करने जा रहा हूं कि अगर आपके नाम का जो पहला लेटर है उसका क्या मतलब होता है, यानी कि आपके लाइफ में, आपके पर्सनालिटी में आपका नाम का जो पहला अक्षर है वो क्या प्रभाव डालता है, इसके बारे में मैं डिस्कस करूंगा। पहला जो बात यह है कि जो नाम का जो इनिशियल लेटर है वो क्या बताता है आपके बारे में। तो पहला जो नाम का लेटर है वो बताता है कि आप किसी भी काम को कैसे स्टार्ट करते हैं, कैसे इनिशिएशन लेते हैं, किसी काम को शुरू कैसे करते हैं, उसके पीछे आपका थॉट प्रोसेस क्या होता है, आपके काम करने के तरीके क्या को होते हैं, ये बताता है आपका नाम का पहला लेटर। दूसरा ये बताता है कि आपकी ओवरऑल जो पर्सनालिटी है उस पर भी इम्पैक्ट डालता है आपका नाम का जो पहला लेटर है। तो ये रहा कि नाम का जो पहला लेटर है वो क्या बताता है आपके बारे में। तो आइए हम एक एक करके डिस्कस करते हैं हर अल्फ़ाबेट के कि क्या किसी व्यक्ति का नाम ए से स्टार्ट होता है तो उसका क्या मतलब, किसी का बी से स्टार्ट होता है उसका क्या मतलब है, उसके क्या पॉजिटिव एस्पेक्ट्स हैं, क्या निगेटिव एस्पेक्ट्स हैं, और कैसे ओवरऑल पर्सनालिटी को गवर्न करता है और आपके व्यक्तित्व को बताता है आपका पहला लेटर जो आपके नाम में है।
बात करेंगे लेटर H का, यानी कि किसी भी व्यक्ति का नाम अगर लेटर H से स्टार्ट हो रहा है तो उस व्यक्ति की पर्सनालिटी कैसे है, चाहे वो चीज़ों को कैसे सोचते हैं, कैसे एक्शन लेते हैं और क्या है उनकी खासियत, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो अब पहले हम एग्जाम्पल देते हैं कि कौन से व्यक्ति हैं जिनका नाम H से स्टार्ट हो सकता है। जैसे एग्जाम्पल है हरीश, हरीश का नाम का पहला लेटर H है। हरे कृष्णा, इनका भी नाम का पहला लेटर H है। उसी तरह से ऋतिक हो गए, जैसे ऋतिक रोशन है, उनके नाम का पहला लेटर क्या है, H है। और ऋषिका दत्ता, H से इनका भी नाम स्टार्ट हो रहा है, यानी कि पहला अक्षर इनका भी H है। उसी तरह से हरजीत कौर का भी नाम का पहला लेटर H है। तो ये हुए नाम जिनके नाम का पहला लेटर जो है वो H है। अब आइए हम देखते हैं कि इनकी खासियत क्या है कि अगर जो व्यक्ति अपना नाम पहला लेटर H रखे हैं वो कैसे हैं। तो अगर हम बात करें numerology पॉइंट ऑफ व्यू से, तो H नंबर जो है पाँच को इंडिकेट करता है कैलेडियन numerology के हिसाब से, और पाँच नंबर जो होता है ये मरकरी का नंबर है, यानी कि बुध का नंबर है। H फाइव को इंडिकेट करता है और फाइव जो numerology में होता है वो मरकरी से बिलोंग करता है, यानी कि मरकरी के जो प्रॉपर्टीज है, मरकरी के जो एट्रीब्यूट्स हैं वो पाँच नंबर के साथ है। तो अगर किसी व्यक्ति का नाम H से स्टार्ट हो रहा है तो वो हाईली इंटेलेक्चुअल एंड क्रिएटिविटी होगी उनके पास। वो व्यक्ति जो होगा इंटेलेक्ट के मामले में, ज्ञान के मामले में, बुद्धि के मामले में बहुत ही अच्छे होंगे और क्रिएटिव होंगे। उसके बाद ये गुड कम्युनिकेशन स्किल, इनका जो कम्युनिकेशन स्किल होगा अच्छा होगा। हर लोगों से बातचीत करना, एक्सप्रेस करना, लाइजनिंग करना, कम्युनिकेशन गैप नहीं होता है इनके साथ, किसी से भी बात कर लेते हैं। और इनका आपस में एक दूसरे से, चाहे वो वर्क इन्वायरमेंट से लेकर होगा, फैमिली से हो या समाज में हो, ये बहुत ही अच्छे से एक दूसरे से कम्युनिकेट करते हैं। इनका कम्युनिकेशन स्किल अच्छा होता है। उसी तरह से ये गुड मार्केटर होते हैं। मार्केटर का मतलब कि किसी चीज़ का प्रचार करना, किसी चीज़ के बारे में एक्सप्लेन करना, किसी चीज़ के बारे बारे में बताना हो, चाहे उसकी अच्छाई हो बुराई हो, सब लोगों के बीच में एक्सप्लेन करना हो, मार्केटिंग करना हो, तो उसके लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। खास करके वो व्यक्ति जिनके नाम का पहला लेटर एच है। उसी तरह से हाईली एम्बिशियस होते हैं, हाईली एम्बिशियस होते हैं और ये नए नए चीज़ों को करना चाहते हैं, घूमना चाहते हैं, ट्रेवल करना चाहते हैं। इनकी खासियत है। ये थोड़ा सा नए जो कोई भी चीज़ है उसमें एक्सप्लोर करते हैं, उसको चेक करते हैं और नए चीज़ों का बारे में अपना ये क्रिएटिविटी स्थापित करते हैं। ये होते हैं ऐसे व्यक्ति जिनका नाम का पहला लेटर एच है। इनके साथ एक समस्या भी है, शो ऑफ ज़्यादा करते हैं। इनका शो ऑफ करना भी एक एट्रीब्यूट है, यानी कि दिखावे ज़्यादा कभी-कभी हो सकता है। तो ये रहा प्रॉपर्टी जो हमने एच लेटर के बारे में बताया। इसमें मैंने बताया कि अगर किसी व्यक्ति का नाम एच लेटर से स्टार्ट होता है तो वो नंबर कैलेडियन numerology के हिसाब से पाँच को बिलोंग करता है और पाँच नंबर जो होता है मरकरी का होता है, यानी कि बुध का होता है। और ऐसे व्यक्ति क्या होते हैं, कम्युनिकेशन इसके अच्छा इनका अच्छा होता है, इंटेलेक्चुअल होते हैं, ये मैथमेटिक्स लॉजिक इनकी अच्छी होती है, एनालिसिस अच्छी होती है और ये सब इनकी खासियत है। थोड़ा शो ऑफ भी करते हैं। तो ये रहा नंबर एच के बारे में कि जो व्यक्ति जिनका नाम का लेटर जो पहला है वो एच है, वो उनकी पर्सनालिटी कैसी होती है और वो चीज़ों को कैसे देखते हैं। अगर आपके भी नियर डियर हैं और उनका नाम का पहला लेटर एच है तो कृपया आप कोरिलेट कीजिए मैंने जो कुछ पॉइंट्स बताए और उनको देखिए क्या इसमें कितना मैचिंग है और कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइए कि हाँ ये पॉइंट्स क्या है। और आपके भी कुछ पॉइंट्स है जो आपने ऑब्जर्व किया है, ये से नाम स्टार जो होता है वो व्यक्ति बोलते हैं, कैसे करते हैं, इनकी पर्सनालिटी कैसी होती है, जरूर उसको कमेंट के माध्यम से सूचित कीजिए।
अगर आप numerology, एस्ट्रोलॉजी, ग्राफोलॉजी से रिलेटेड डिटेल जानकारी चाहते हैं, जैसे कि आपका नाम का एनालिसिस करवाना है, आपका नाम आपके बारे में कंप्लीट क्या बताता है, और आपका मोबाइल नंबर से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है, चाहे मोबाइल नंबर आपके लिए कंपेटेबल है कि नहीं, या आपकी हैंडराइटिंग और सिग्नेचर की एनालिसिस करवानी है, या आपके किसी बच्चे का और आप खुद अपना हैंडराइटिंग डेवलप करना चाहते हैं, तो अब इन तरह की चीज़ों से रिलेटेड जो सर्विसेज हैं हमारे वेबसाइट पे अवेलेबल हैं। चाहे आप अपने लाइफ में किस तरह की काउंसलिंग लेना चाहते हैं, आपके हेल्थ से रिलेटेड हो, आपके रिलेशनशिप से रिलेटेड हो, आपके करियर से रिलेटेड हो, आप चाहे मनी सेक्टर से रिलेटेड हो, इन सब चीज़ों के बारे में आप जानना चाहते हैं तो आप मेरे वेबसाइट जो W W e edification hub dot com पे जाइए और वहाँ पे सर्विसेज में से सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। इस तरह के सर्विस आप ले सकते हैं जहाँ आप डिटेल में जानकारी और इससे रिलेटेड कंप्लीट रिपोर्ट्स आपको प्रोवाइड होगा। आप ऑनलाइन सर्विसेज भी ले सकते हैं, कॉल करके भी चीज़ों को आप जानकारी ले सकते हैं। और कोई भी चीज़ आप चाहते हैं तो इन टॉपिक से रिलेटेड आप जान सकते हैं। आप ईमेल भी कर सकते हैं, vishesh gyan for success at the rate of Gmail dot com पर आप ईमेल भी कर सकते हैं। इस तरह के चीज़ें हैं जो हम प्रोवाइड करते हैं। और ऐसे भी हमारे प्लेलिस्ट में बहुत सारे वीडियोज हैं जो अपलोडेड हैं, उनको देखिए। और आपके जिस तरह के भी डाउट आते हैं, जिस तरह के की क्वेश्चंस होते हैं और जिस तरह की आप हेल्प लेना चाहते हैं, आप बेहिचक हमको कांटेक्ट कर सकते हैं, इस तरह की जानकारी हम ले सकते हैं। दोस्तों मिलते हैं हम फिर आपसे न्यू वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। अब तक खुश रहिए और एक पॉजिटिव एनर्जी के साथ अपने लक्ष्य के प्रति अग्रसर होकर काम कीजिए, ताकि अपने लक्ष्य को यानी गोल को सही समय पर अचीव कर पाए। दोस्तों थैंक यू दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आने वाला जो समय होगा आपके लिए बहुत ही ऑस्पिशियस होगा।